Hello everyone, welcome to my channel out of five. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ फ्रेंड्स एक बहुत ही डिलीशियस चाट की रेसिपी, जो कि है पालक चाट की रेसिपी। तो जी हाँ फ्रेंड्स, इस सर्दी के सीज़न में आपने पालक की बहुत सारी रेसिपीज़ ट्राई करी होंगी, लेकिन अगर आपने अभी तक पालक चाट रेसिपी ट्राई नहीं की है फ्रेंड्स, तो एक बार इस डिलीशियस चाट को ज़रूर बनाएं। बहुत ही क्रिस्पी क्रंची ये चाट बनके तैयार होती है और इसके मेन इंग्रेडिएंट है पालक और बेसन। और साथ ही फ्रेंड्स, इस रेसिपी में जितनी भी चीज़ें यूज़ होंगी वो मोस्टली आपके किचन में अवेलेबल होती ही होती हैं, तो ऐसा भी नहीं है कि इस रेसिपी के लिए हमें स्पेशली कुछ जाके लेना पड़े। तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो सबसे पहले फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे एक बोल में लेना है बेसन। ये फ्रेंड्स सिक्स सेवन स्पून बेसन है और फ्रेंड्स हमें इसका घोल इस तरीके से रेडी करना है कि ये घोल बहुत ज़्यादा थिक ना हो फ्रेंड्स, थिन रखना है, थोड़ा पतला रखना है। हमें पत्तों पे बहुत ज़्यादा एक गाढ़ी कोटिंग नहीं करनी है और साथ ही हमें इसमें ऐड करना है थोड़ा सा सॉल्ट फ्रेंड्स, बहुत ही कम सॉल्ट ऐड करिएगा और थोड़ी सी हल्दी, इसमें और कोई एक्स्ट्रा मसाला ऐड नहीं होगा। फाइनली हमारा लम्स फ्री बेसन का जो एक पेस्ट है वो रेडी हो चुका है और अब हम इसमें ऐड कर देंगे अपने पालक के पत्ते। और फ्रेंड्स जेंटली पेश आइएगा पालक के पत्तों से, वरना ये टूट फूट जाएंगे और हमारी चाट इतनी अच्छी नहीं बनेगी। तो देखिए इस तरीके से हमें पत्तों पर बेसन की कोटिंग करनी है और गरम ऑयल में फ्रेंड्स डाल देना है और डालते ही हमें इनकी साइड चेंज करनी है और इनको निकाल देना है, क्योंकि फ्रेंड्स अभी हम इनको केवल हाफ डन कर रहे हैं, केवल हाफ फ्राई कर रहे हैं फ्रेंड्स। अभी हम इन दोबारा इन सारे ही पत्तों को फ्राई करने वाले हैं ऑयल में। तो फ्रेंड्स फटाफट से इनको निकाल दीजिएगा। तो देखिए मैंने यहाँ पे सारे पत्तों को हाफ डन कर दिया है। बस डालो, पलटो और बाहर निकाल दो फ्रेंड्स। और अब हमने दोबारा से इन पत्तों को फ्राई करना है। तो देखिए दोबारा से मैं इनको फ्राई कर रही हूँ ऑयल में और इस बार फ्रेंड्स हमें इनको थोड़ा अच्छे से क्रंची होने तक फ्राई करना है और मीडियम फ्लेम में करना है फ्रेंड्स। बहुत तेज़ में करेंगे तो, तो जल जाएंगे और इतने अच्छे करारे नहीं होंगे। तो देखिए फ्रेंड्स हमारे जो हमारे पत्ते कितने क्रिस्पी बनके तैयार हुए हैं और ये है पत्तों का फाइनल लुक। अब हम कर देंगे इनकी plating. And now the final step chaat ready करने का। तो फ्रेंड्स आपको जिस भी प्लेट में इसे सर्व करना है आप वो ले लें और उसमें पत्तों को इस तरीके से सेट कर लें। और फ्रेंड्स ये स्टेप बिल्कुल फाइनल है, तो इसे लास्ट में ही आ, करें आप जब खाने वाले हो रेडी हो खाने के लिए।
क्योंकि फ्रेंड्स ऐसा नहीं है कि हम इस चाट को अभी बना के रख दें और फिर एक घंटे बाद इसे खाएं, नहीं, ऐसा नहीं करना है। तो देखिए पत्ते मैंने लगा दिए हैं प्लेट में। और फ्रेंड्स आप ऐसा कर सकते हैं कि आपके घर में कभी कोई गेस्ट आने वाले हैं तो आप इन पत्तों को हाफ डन करके रख दें और बाकी सॉसेस वगैरह रेडी करके रखें, और जैसे ही खाने का मन हो तो बस फटाफट से इनको फ्राई करें और रेडी कर लें। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे ऐड की है आलू भुजिया नमकीन, या फिर यहाँ पे आप सेव नमकीन यूज़ कर सकते हैं, या फिर अगर वो भी नहीं है फ्रेंड्स तो आपके घर में जो भी इस तरीके से बारीक नमकीन है वो आप ले लें। और अब मैं ऐड कर रही हूँ फ्रेंड्स इमली और गुड़ की चटनी, जो कि इस रेसिपी की जान है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे मैंने क्या किया है कि थोड़ा सा गुड़ और इमली दोनों को मिक्स करके बॉईल किया है फ्रेंड्स, काफ़ी देर तक पकाया है ताकि वो गाढ़े हो जाए। और उसके बाद उसमें ऐड किया है थोड़ा सा मैंने कलरिंग के लिए देगी लाल मिर्च, जिससे कि ये थोड़ी सी चटपटी भी हो गई और कलर भी देखिए कितना सुंदर आया है। और अब हमने यहाँ पे नॉर्मली जो घर में हर घर में खाई जा रही है धनिया की चटनी, वो ऐड की है। और आजकल तो फ्रेंड्स मार्केट में भी इस तरीके से टर्मरिक सॉसेस वगैरह अवेलेबल हो गई हैं, खट्टी मीठी चटनी अवेलेबल हो गई है, तो आप उसको भी यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैं डाल रही हूँ दही। तो फ्रेंड्स ये दही है जिसमें हल्का सा पानी डाल के इसको थोड़ा सा और पतला कर दिया है। और फ्रेंड्स अगर आप किसी शुगर पेशेंट के लिए बना रहे हैं तो फिर आप इसमें चीनी ऐड ना करें, और अगर गर्मियाँ हैं और दही हमारी खट्टी है तब तो आपको इसमें चीनी ऐड करनी ही पड़ेगी, तो थोड़ा सा हल्की सी चीनी ऐड करें। मैंने तो नहीं की थी फ्रेंड्स, क्योंकि ये जो इमली की खट्टी मीठी चटनी है ना, यही बहुत टेस्टी थी और मुझे चीनी की नीड नहीं हुई। तो देखिए मैंने थोड़ा सा और नमकीन इसमें ऐड की और फाइनली मैं इसमें डाल रही हूँ अनार के दाने। थोड़े से अनार लेने हैं और इस तरीके से स्प्रेड कर देने हैं। और देखिए हमारी चाट कितनी अच्छी बन के तैयार हो रही है फ्रेंड्स। आपके गेस्टों को भी ये चाट बहुत पसंद आने वाली है। आप इस चाट को बनाएं और अगर आपको ये चाट रेसिपी पसंद आती है तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख कर ज़रूर बताएं और अपनी फैमिली फ्रेंड्स के साथ भी इसे शेयर करें। और लास्ट में मैं इसमें ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा चाट मसाला। तो देखिए बनके रेडी है हमारी palak patta chaat. Friends healthy भी है, टेस्टी भी है, तो सबको घर में पसंद आने वाली है।
तो फ्रेंड्स अब हम खाते हैं अपनी चाट, एंजॉय करते हैं। आप भी इस चाट को एक बार घर में ज़रूर बनाएं। मेरी वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो अपनी फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर करें ताकि वो लोग भी इस रेसिपी का लुत्फ उठा सके। तो फिर मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, let me enjoy.